सभी लोग को जय श्री राम। काफ़ी वर्षों के बाद प्रभु श्री राम वापस से हमें अयोध्या में विराजमान होते हुए देखने को मिले और मैं ये बहुत ज़्यादा प्राउड महसूस करता हूँ क्योंकि एग्जैक्टली मैं इस मोमेंट का पार्ट हूँ, इससे बढ़कर के मेरे लिए कुछ नहीं हो सकता। बाकी लिटरली मैं बताऊँ तो ये काफ़ी इमोशनल मोमेंट है पूरे देश के लिए। तो चलिए Suraj Estate Developers के बारे में चर्चा कर लेते हैं। यहाँ से स्टॉक अपसाइड जा सकता है, कंसोलिडेशन होगा या फिर क्या हो सकता है, इसमें पॉसिबिलिटीज़ क्या क्या हैं उस पर हम बात करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे इसका मैंने चार्ट ओपन कर लिया, डेली टाइम फ्रेम आपके सामने लगा हुआ है। मैं इसको वन आवर का टाइम फ्रेम कर रहा हूँ। उसके बाद आपको दिखेगा यहाँ पे कि बहुत ही ज़्यादा स्टॉक अपसाइड जाने की कोशिश करता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैं यहाँ पे एक रेजिस्टेंस ड्रॉ कर देता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखेंगे रेजिस्टेंस फॉर्मेशन हुआ था, अगर इसके ऊपर निकलता तो अपसाइड जा सकता था, लेकिन बार बार देखेंगे यहीं से रिजेक्शन आ रहा है। तो फर्स्ट टाइम यहाँ पे देखेंगे लिस्टिंग के बाद न्यूट्रल जैसा था, क्योंकि डोजी टाइप का बनाया है स्टॉक, फिर कंसोलिडेट किया, नीचे आया, उसके बाद एक बेस बना करके फिर से इसमें बाइंग देखने को मिली। फिर जब यहाँ पे रेजिस्टेंस स्टॉक ने फेस किया, फिर ये नीचे आया और वापस से जब अपसाइड गया, फिर सेलर्स हावी हो गए, स्टॉक नीचे आ गया। मैं ये देख करके चौकन्ना हूँ क्योंकि जब कंपनी के रिजल्ट आए हैं तो रिजल्ट अच्छे थे, मतलब ऐसा भी नहीं कि रिजल्ट ख़राब है, लेकिन उसके बाद भी स्टॉक ने अपसाइड जाने का यहाँ पे कोशिश नहीं किया। इनफैक्ट एक दो परसेंट ऊपर होते हुए स्टॉक नीचे आ गया। तो ज़रूर इसमें काफ़ी ज़्यादा सप्लाई एंड डिमांड बहुत अच्छे से गेम चल रहा है। यहाँ पे देखेंगे बुल्स हावी हुए स्टॉक को ऊपर लेके गए, फिर बीयर्स आए नीचे ले आए, फिर यहाँ पे बुल्स आए, फिर बीयर्स आ गए। तो मतलब एक क्लियर कन्विक्शन दिख नहीं रहा है कि यहाँ पे स्टॉक में हो क्या सकता है। लेकिन मैं आपको बता दूँ, इसमें बाइंग का जो अपॉर्चुनिटी है वो बन तभी सकता है जब ये स्टॉक अच्छा जो बाइंग सिनेरियो है वो तभी आपको देखने को मिलेगा जब ये स्टॉक तीन सौ चौंसठ के आसपास आता है, वहीं से रैली है। ठीक है, मैं ऐसा चाह रहा हूँ कि स्टॉक ऐसे आए, इस तरह से कंसोलिडेट करके तब ब्रेक करे। और ये रैली सच बताऊँ लिटरली बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मोमेंटम वाला होगा, चार सौ तक भी स्टॉक जा सकता है, याद रखिए इस चीज़ को। तो मैं यही चाहता हूँ कि ये जो स्टॉक है काफ़ी अच्छा परफॉर्म करे, पहले उसके लिए ऐसे आए, फिर यहाँ कंसोलिडेट करे, फिर ब्रेक करे। तो ये एक बहुत ज़्यादा आपको इसमें कॉन्फिडेंस दिखेगा, स्टॉक काफ़ी तेज़ी से ऊपर जाएगा अगर कुछ इस प्रकार से पैटर्न बनता है तो। लेकिन हाँ, यहाँ पे भी एक छोटा सा पैटर्न बन रहा है, मुझे लग रहा है कि यहाँ से स्टॉक अपसाइड जा सकता है, फिर से स्टॉक तीन सौ पचपन तक जा सकता है। तो मैं इसमें अगर इसमें ट्रेड लेता हूँ तो ज़रूर मैं ये जो आपको ई एम ए दिख रहा है ना, इसके ऊपर मेरी एंट्री होगी, यहाँ पे एस एल रहेगा, वन रेशियो टू का इसमें टारगेट मेरा रहेगा, ठीक है। लेकिन हाँ, अगर सबसे कॉन्फिडेंस वाले सेटअप की बात करें तो वो तभी बनेगा जब ये स्टॉक तीन सौ चौंसठ के आसपास कंसोलिडेट करके ब्रेक करता है, वहाँ पे ही असली मज़ा आएगा। तो ये स्टॉक चार सौ तक जा सकता है अगर इसमें तीन सौ चौंसठ के आसपास तक स्टॉक आते हुए देखने को मिलता है और कंसोलिडेशन आता है तो ज़रूर ये चार सौ तक भी आराम से जा सकता है। टेलीग्राम चैनल को भी ज़रूर ज्वाइन करिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे भी हम stocks के एनालिसिस साझा करते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और कमेंट में जय श्री राम ज़रूर लिखें।